सब्सक्राइब कीजिए हमारे GK series with Amit channel को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट top GK videos देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel GK series with Amit में। दोस्तों आज मैं कुछ आपके लिए जीके का क्वेश्चन लेकर के आया हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आप जुड़े रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक। वीडियो को आप लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? Who was the first women prime minister of the world? Indira Gandhi, Golda Meir, S Bandaranaike, Benazir Bhutto. Option number C, S Bandaranaike. S Bandaranaike का पूरा नाम था श्रीमावो भंडारनायके और इंदिरा गांधी जो है वो भारत की पहली प्रधानमंत्री थी। यहाँ भारत लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ है। गोल्डा मीर जो है वो इजराइल की पहली प्रधानमंत्री थी और बेनजीर भुट्टो जो है वो पाकिस्तान की पहली प्रधानमंत्री थी। और मुस्लिम कंट्री का सब वर्ल्ड में सबसे पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर कौन बनी है, तो उसका, उसका आंसर क्या हो जाता है? बेनजीर भुट्टो होता है, क्योंकि पाकिस्तान एक मुस्लिम कंट्री है, हम लोग को पता है। और पाकिस्तान की भी पहली, पाकिस्तान के साथ साथ वर्ल्ड में जितने भी वर्ल्ड में मुस्लिम कंट्री है उस रिकॉर्ड से देखा जाए फ्रेंड्स, तो पहले जो वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है किसी भी मुस्लिम देश की वो है बेनजीर भुट्टो। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। और इंदिरा गांधी के बारे में मैं पिछले वीडियो में कुछ बता चुका हूँ इंपॉर्टेंट फैक्ट फ्रेंड्स, तो आप प्लीज़ उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। मैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, प्लीज़ आप वहाँ से जाके उसको देख लीजिएगा बाद में। तो चलिए एस भंडारनायके जो है श्रीलंका की थी, उससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं। श्रीमावो भंडारनायके वह दुनिया की पहली प्रधानमंत्री थी और वह श्रीलंका की भी पहली प्रधानमंत्री थी। बोले ना, अभी तो वो अभी बताया था मैं फ्रेंड, श्रीलंका की भी वो फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर रही है। जैसे इंडिया में फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर पूछा जाता है तो वो है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, वैसे ही श्रीलंका का पहला प्रधानमंत्री बोला गया है तो श्रीलंका का पहला प्रधानमंत्री कौन है, तो श्रीमावो भंडारनायके है। और क्या लिखा है देखते हैं। उन्होंने तीन बार श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया था। पहला बार कब किया तो 1960 से पैंसठ में, दूसरा बार किया था 1970 से 1970 से 77 में, और तीसरी बार किया था उन्नीस सौ चौरानवे से 2000 में। ठीक है, Sirimavo Bandaranaike, she was the first prime minister of the world and she was also the first prime minister of Sri Lanka. She served She served as Prime Minister of Sri Lanka 3 times, first in 1960 to 65, second time 1970 to 77 and third time 1994 to 2000। वो 3 बार प्राइम मिनिस्टर रही है श्रीलंका की। क्वेश्चन नंबर 2, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? When is Hindi day celebrated? 27 सितंबर, 27 सितंबर, 14 सितंबर, 14 सितंबर, 5 सितंबर, 5 सितंबर एंड 1 सितंबर, 1 सितंबर। ऑप्शन नंबर बी 14 सितंबर। हिंदी दिवस जो है वो 14 सितंबर को मनाया जाता है और वो किस लिए मनाया जाता है और कब मना, कब से मनाया जाता है उस विषय में हम लोग बात करते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ फ्रेंड्स। लेकिन यहाँ पर 5 सितंबर दिया है तो 5 सितंबर को याद रखिएगा टीचर डे मनाया जाता है, शिक्षक दिवस जिसको हिंदी में बोलते हैं, तो 5 सितंबर को टीचर डे मनाया जाता है। चलिए 14 सितंबर का कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हैं। तो 14 सितंबर 1949 में सबसे पहले हिंदी दिवस को राजभाषा का दर्जा मिला था। हिंदी डे जो है उसको राजभाषा का दर्जा किस ईयर में मिला था? तो 1949 में मिला था। उसके बाद पहली बार 1953 में, 1953 में हिंदी दिवस मनाया गया था। मतलब उसको राजभाषा का दर्जा 1949 में मिला था और हिंदी दिवस का जो स्टार्टिंग हुआ है वो कौन से ईयर से हुआ है? तो 1953 से। September 14, 1949, Hindi was the status of official language. After that Hindi day was celebrated in 1953। याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सी है? Which is the highest mountain peak of India? Option number A Nanga Parbat, B Godwin Austen, C Kanchenjunga, D Nanda Devi. Option number B Godwin Austen. Godwin Austen जो है वो भारत की सबसे ऊंची पर्वत शिखर है और यह किस जगह, भारत में किस स्थान पे है? तो ये कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, कश्मीर में है। चारों ऑप्शन दिया है दोस्तों, नंगा पर्वत, कंचनजंगा, नंदा देवी, ये सब सारे जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्वत है, तो इसके बारे में भी कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट आप याद रखिएगा तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि एग्जाम में सिर्फ गॉडविन ऑस्टिन से ही नहीं बल्कि इन तीनों से भी पूछा जा सकता है। तो गॉडविन ऑस्टिन का जो नाम है उसको के टू भी बोला जाता है, तो याद रखिएगा के टू बोला जाता है। और ये किस जगह पर है? तो वो कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में है, याद रखिएगा। चलिए इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं चारों पर्वत के बारे में, कहाँ पर है और किस जगह पे इंडिया में है।
हाँ तो देखिए क्या लिखा है यहाँ पर। पहले गॉडविन ऑस्टिन की बात करते हैं, गॉडविन ऑस्टिन से देख लेते हैं। तो जम्मू और कश्मीर में स्थित माउंट केटू, जिसे गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है। अभी बोले थे गॉडविन ऑस्टिन को केटू भी कहा जाता है, तो केटू याद रखिएगा। गॉडविन ऑस्टिन के जगह पर अगर कहीं केटू लिखा रहेगा तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि केटू को ही गॉडविन ऑस्टिन कहा जाता है, ठीक है। चलिए इंडिया के मैप में ये सारे माउंटेन्स किस जगह पर है और इसका मतलब लोकेशन क्या है, एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, वो हम देख लेते हैं थोड़ा जूम करके। तो चलिए इसको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं मैप को। अब देखिए कहाँ पर है। देखिए और पहला में दिया है K two Godwin Austen, Godwin Austen दिया है, इसका ऊंचाई कितना है 8611 मीटर, 8611 मतलब 8611 मीटर। और ये किस जगह पर है इंडिया के, तो ये देखिए यहाँ पर है, ये है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर का कुछ हिस्सा जो है वो पीओके है, पाकिस्तान, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, याद रखिएगा पीओके है, पीओके में है ये। और ये लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार में है, मतलब ये इंडिया का ही एक हिस्सा है, लेकिन पाकिस्तान का कुछ मतलब आर्मी वाले लोग जो है वो कुछ हिस्सा को इंडिया का जम्मू कश्मीर का कुछ हिस्से को वो कब्जा करके रखा है, जो पीओके बोला गया है उसको, ठीक है। चलिए अगला पर्वत देखते हैं, कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है वो कहाँ पर है और इसका ऊंचाई कितना है, तो कंचनजंगा की ऊंचाई कितनी है 8586 मीटर। और ये किस जगह पर है, तो ये है सिक्किम में, सिक्किम में, सिक्किम स्टेट है इंडिया का, वहाँ पर है। देखिए यहाँ पर ट्रायंगल सा एक डॉट बना हुआ है, वहाँ पर कंचनजंगा है। और इसका ऊंचाई कितना है 8586 मीटर। उसके बाद आता है नंगा पर्वत, जो नंगा पर्वत किस जगह पर है और इसकी ऊंचाई कितनी है, तो 8126 मीटर है। और ये किस जगह पर है, तो ये भी जम्मू कश्मीर में है। देखिए यहाँ नंगा पर्वत है और ये भी जम्मू कश्मीर में है। फ्रेंड्स बात करें हिमालय रेंज की, तो हिमालय रेंज देखिए जितने भी पर्वत बड़े-बड़े इंडिया के वो इस क्षेत्र में ही है, क्योंकि ये हिमालय रेंज और हिमालय रेंज जो है वो हिमालय पर्वत बहुत ही बड़ा है, चाइना और भारत के बीच में एक बॉर्डर का काम करती है। तो ये जो है वो हिमालय पर्वत बीच में आता है, चाइना और इंडिया के बीच में, ठीक है। तो नंगा पर्वत कहाँ पर है देख लिया आपने, इस, इस जगह पर है, ठीक है। उसके बाद इसका ऊंचाई जो है मैंने बता दिया। उसके बाद ये जो है ये गासरबूम जो है ना, गासरबूम वन है, गासरबूम वन किस जगह पर है, तो ये भी जम्मू कश्मीर में ही है। जम्मू कश्मीर में देखिए यहाँ पर है 8080 मीटर की ऊंचाई पर है गासरबूम वन। उसके बाद आता है ब्रॉड पीक। ब्रॉड पीक का ऊंचाई कितना है आठ हज़ार इक्यावन मीटर। ये किस जगह पर है इंडिया का मैप में, तो ये भी देखिए यहीं पर है, जम्मू कश्मीर में ही है। देखिए यहाँ पर ट्रायंगल बना हुआ है बीच में, जहाँ मैं डॉट लगाया हूँ, वो, वो, उसका ऊंचाई जो है वो भी है आठ हज़ार इक्यावन मीटर। उसके बाद अगला क्या है, तो गासरबूम टू है। गासरबूम टू है, इसका ये किस जगह पर है, इसका ऊंचाई कितना है, आठ हज़ार छत्तीस मीटर है। और ये भी जो है वो जम्मू कश्मीर का ही है। देखिए जम्मू कश्मीर में गासरबूम टू दिया हुआ है आठ हज़ार छत्तीस मीटर का। उसके बाद आता है नंदा देवी। नंदा देवी का ऊंचाई कितना है, सात हज़ार आठ सौ सोलह metre, seven thousand eight hundred sixteen metre. और ये किस जगह पर है इंडिया का मैप में, तो इंडिया का मैप में देखिए इस जगह पर है। देखिए ये यहाँ पर कौन सा स्टेट है, तो यहाँ पर उत्तराखंड है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? Which is the most populous city in the world? Option number A Seoul, option number B Shanghai, option number C Tokyo, option number D Delhi. Option number C Tokyo. Tokyo जो है वो सबसे अधिक आबादी वाला शहर है, most populous city in the world है। मतलब दुनिया में सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो टोक्यो में निवास करता है फ्रेंड्स, ठीक है। और शंघाई जो है वो चाइना का है और दिल्ली जो है वो इंडिया में है, ठीक है। उसके बाद इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं। चलिए देखिए क्या लिखा है। संयुक्त राष्ट्र की इस रिपोर्ट के अनुसार टोक्यो 3.80 करोड़ की आबादी के साथ दुनिया की सबसे अधिक आबादी वाला शहर है। टोक्यो में कितना आबादी है, तो 3.80 करोड़, मतलब 38 मिलियन, ठीक है, 38 मिलियन। एवं दिल्ली दुनिया का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला शहर है। मतलब अगर टोक्यो के बाद बोला जाएगा फ्रेंड्स या पूछा जाएगा कि दुनिया का दूसरा स्थान पे सबसे अधिक आबादी वाला सिटी कौन सा है, तो उसका क्या नाम है, दिल्ली, जो कि भारत का है। भारत का जो कैपिटल है वो दिल्ली ही है, ठीक है। According to UN report, Tokyo is the world's most populous city with a population of 38 million, 38 million, and Delhi is second most populous city in the world. अब बात करें यहाँ पर टोक्यो की, तो टोक्यो जो है वो जापान का कैपिटल है और दिल्ली जो है वो इंडिया का कैपिटल है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? Which state is the highest coffee producing in India? Option number A Maharashtra, Kerala, Karnataka, Tamil Nadu.
Option number C Karnataka. Karnataka जो है वो इंडिया में सबसे अधिक कॉफ़ी प्रोडक्शन करता है फ्रेंड्स। कर्नाटक जो है वो भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी का उत्पादन करता है, कॉफ़ी को बहुत ही प्रोड्यूस करता है इंडिया में। चलिए इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं कर्नाटक का क्या है। तो क्या लिखा है, कॉफ़ी भारत के तीन क्षेत्रों में सबसे अधिक उगाई जाती है, जिसका नाम है कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। दक्षिण भारत के पारंपरिक कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्र है। कर्नाटक जो है वो भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक है, जिसके बाद जिसके बाद केरल और तमिलनाडु का नंबर आता है, जिसमें कर्नाटक का 71% शेयर है, उसके बाद केरल का 21% शेयर है एंड तमिलनाडु का 5% शेयर है। तो मतलब 71% मतलब कर्नाटक जो है वो सबसे अधिक कॉफ़ी प्रोड्यूस करता है इंडिया में, ठीक है। Coffee is the most grown in the three regions of India, Karnataka, Kerala and Tamil Nadu are the traditional coffee growing regions of southern India. Karnataka is the largest coffee producers in India, followed by the Kerala and Tamil Nadu. Karnataka है 71%, followed by Kerala 21% and Tamil Nadu 5%. तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।